new pattern में आस्तीन डिज़ाइन बनाने के लिए कागज़ के ऊपर आपको आस्तीन की लंबाई 11 इंच नाप कर कटिंग कर लेनी है। आस्तीन की चौड़ाई मैंने 6 इंच ली है, लेकिन आपको अपने साइज़ के हिसाब से लेना है। कागज़ के ऊपर हमें तिरछी में ऐसे लाइन अप कर लेना है। सारे लाइन के बीच की दूरी हमने एक इंच दो पॉइंट ली है। अब हमें स्केल की सहायता से ये देखिए, यहाँ से हमें ऐसे तिरछी में लाइन अप कर देना है। इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड, सारे लाइन के बीच की दूरी को हमने एक इंच दो पॉइंट रखा है। ऐसे लाइन अप करने के बाद यहाँ पर भी लाइन अप कर लेंगे। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे इसकी कटिंग कर लेनी है। ध्यान रहे फ्रेंड, सबसे पहले आपको कागज़ पे ऐसे कटिंग करनी है। कागज़ पे ऐसे कट करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को कपड़े के ऊपर फैलाएँगे। तो ये देखिए, हमें कपड़े के ऊपर इसे ऐसे फैलाना है। कागज़ को इस तरीके से फैलाते समय कागज़ के बीच में जो हमने गैप रखा है, उसका गैप आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप तीन या चार इंच गैप लें, आप अपने हिसाब से सारे कागज़ के बीच की गैप रख सकते हैं। सारे कागज़ को आपको ऐसे पिन अप कर लेना है। कागज़ को पिन अप करने के बाद अब हम इसे लाइन अप करेंगे। तो जिस शेप में फ्रेंड हमने कागज़ को फैलाया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें थोड़ी सी दूरी पे ऐसे लाइन अप करना है। ये देखिए, जिस शेप में कागज़ है बिल्कुल उसी शेप में लाइन अप करना है, लेकिन कागज़ से थोड़ी सी दूरी पे हटकर ऐसे लाइन अप करेंगे। एक साइड में ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम दूसरे साइड से भी लाइन अप कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से लाइन अप करना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हम कपड़े को कट करेंगे और ऊपर के साइड से जिस शेप में कागज़ है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ से हमने जिस शेप में लाइन अप किया था, उस शेप में कट कर लिया है और ऊपर की साइड से कागज़ के हिसाब से हमने कपड़े को कट किया है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। सिलाई के स्टार्टिंग ये देखिए फ्रेंड, हमें यहाँ से करनी है। जिस शेप में हमने कागज़ को कट किया था, बिल्कुल उसी शेप में कागज़ को ज्वाइंट करके हमें यहाँ से सिलाई चलानी है। जैसे फ्रेंड मैं सिलाई चला रही हूँ कपड़े को ज्वाइंट करते हुए, बिल्कुल उसी तरीके से आपको भी कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चलानी है। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कैसे मैं कपड़े को ज्वाइंट कर रही हूँ।
इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। अगर आप इस पैटर्न को गले के डिज़ाइन में बनाना चाहती हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं इस पैटर्न को गले की डिज़ाइन में भी बताऊंगी। ये देखिए फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आपको सारे कपड़े को फोल्ड करके ज्वाइंट करना है। जिस शेप में हमारा कागज़ है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, एक के बाद एक सारे कपड़े को हमने ऐसे ज्वाइंट कर लिया है। अब ये हमारा लास्टवा पार्ट है, जिसे हम ऐसे फोल्ड करके यहाँ सिलाई चला देंगे। अब हमें धागे को और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। अब हम कागज़ में से सारे पिन को निकाल लेंगे। सारे पिन को निकालने के बाद अब हमें कागज़ को भी कपड़े में से निकाल लेना है। तो ये देखिए, कागज़ को निकालने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक बहुत ही सुंदर सा आएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, हमारा ऐसा चुनट वाला पैटर्न बनके तैयार होगा। अब हम अस्तर का कपड़ा लेंगे। अस्तर का कपड़ा हम आस्तीन के कपड़े में ऐसे ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर ऐसे लगाकर एक बराबर में सीधी सिलाई चलाएंगे। अब हम कपड़े को ओपन करके यहाँ पर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे, जिससे हमारा कपड़ा परफेक्ट शेप में बैठेगा। अब ये देखिए, यहाँ से हमें ऐसे फोल्ड करना है। ऐसे फोल्ड करके जिस शेप में हमारा आस्तीन का कपड़ा है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। सिलाई की स्टार्टिंग हमें यहाँ से करनी है। इस तरीके से आप अस्तर के कपड़े में इस डिज़ाइन को प्रॉपर फिनिशिंग के साथ इजीली ज्वाइंट कर सकती हैं। यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे के साइड से हम एक्स्ट्रा अस्तर के कपड़े को कट कर लेंगे। जिस शेप में हमारा आस्तीन का कपड़ा है बिल्कुल उसी शेप में अस्तर के कपड़े को कट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चला है। अगर आप डिज़ाइन में मोती लगाना चाहती हैं तो मोती भी लगा सकती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.